नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाली है। आज की इस वीडियो में हम Ideal Traction System के यहाँ पर प्रॉपर्टी डिस्कस करने वाले हैं। साथ ही साथ जो डिफरेंट ट्रैक्शन सिस्टम थे उनके हम डिटेल्ड में डिस्कशन करेंगे। ये सभी point exam point of view से बहुत ही ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सभी के सभी ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के रूप में मिलते हैं। आपकी बुकों में ये ऑब्जेक्टिव के रूप में यहाँ पर दे रखे होंगे। तो सबसे पहले यहाँ पर देख सकते हैं Ideal Traction System, इसकी क्या-क्या प्रॉपर्टी होनी चाहिए। कोई भी इंडिविजुअल सिस्टम जो होता है वो यहाँ पर आइडियल नहीं है, लेकिन आइडियल सिस्टम के लिए कुछ यहाँ पर प्रॉपर्टी होती हैं। इनसे रिलेटेड एक एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। मैंने आपको पहले ही बताया है, जैसे कि हमारा जो 7 और 8 सितंबर को पेपर हुआ था उसमें आपके लगातार करेक्ट not correct वाले क्वेश्चन पूछे गए थे, तो वो क्वेश्चन यहाँ पर प्रॉपर्टी से बनते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले, जैसे कि हमने इससे पहले भी दो लेक्चर आपको प्रोवाइड किए हैं, आपने बहुत उसको पसंद किया। सबसे पहले जो आया था हमको आपका कमेंट के बारे में बताते हैं। सबसे पहले आदेश ने कहा था बहुत ही अच्छा लेक्चर सर है आपका। दूसरा आया था हमें अंकिता सिंह जी का, बहुत ही नाइस लेक्चर कहा था। और साथ ही साथ आया था एक आया था मंजीत सिंह जी का कमेंट आया था, उन्होंने कहा था बहुत सही टॉपिक शुरू किए हैं आप सर, thanks. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद, आपका प्यार इतना मिला हमको। इसी प्रकार हम आगे आपको ये लेक्चर आपको प्रोवाइड करा रहे हैं। यदि आपका कोई सजेशन हो तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिए, जिससे कि हम और सुधार कर सकें। तो सबसे पहला हम देख लेते हैं Ideal Traction System, इसकी क्या प्रॉपर्टी है। देखो, Ideal Traction System में हाई स्टार्टिंग टॉर्क होना चाहिए। जो हमारी ट्रैक्शन सिस्टम है उसकी आइडियल प्रॉपर्टी ये है कि हाई स्टार्टिंग टॉर्क आपका होना चाहिए। दूसरा है सिंपल स्पीड कंट्रोल होना चाहिए। उसकी स्पीड कंट्रोल इस प्रकार हो कि आप सिंपली उसको कंट्रोल कर सकें। दूसरा है, अगला है तीसरा, self contained and compact system होना चाहिए। सेल्फ कंटेंट का मतलब मैंने आपको पहले भी बताया था कि जो है जैसे कि इसी जैसे हमारा इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव हुआ, उसको पावर कहाँ से लेनी पड़ रही है, जो हमारा डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क होता है वहाँ से। तो ये हमारा not self content की कैटेगरी में आता है। क्यों? क्योंकि एनर्जी का सोर्स जो है बाहर है, और वो सिस्टम, वो यूनिट हमारी जिसमें एनर्जी का सोर्स उसके अंदर हो, जैसे कि डीजल, स्टीम, ये सभी क्या हैं, सेल्फ कंटेंट ड्राइव हैं, जिस जैसे कि हमने आपकी पहली ही वीडियो में आपको हमने बताया था। तो कैसा होना चाहिए, सेल्फ कंटेंट होना चाहिए और कॉम्पैक्ट होना चाहिए। साथ ही साथ अगली जो प्रॉपर्टी है मिनिमम बियर ऑन ट्रैक होना चाहिए। मतलब जो हमारा ट्रैक है उसको बहुत ही कम हानि पहुंचाने वाला उसका ब्रेकिंग सिस्टम होना चाहिए।
पांचवा है no interference to the communication line. पांचवी प्रॉपर्टी ये है कि जो कम्युनिकेशन लाइंस चलती हैं, पहले जो कम्युनिकेशन लाइंस थी वो हमारी ट्रैक के साथ साथ टेलीफोन की लाइंस यहाँ पर चलती थी, तो उनमें क्या था, जो Electric Traction था उनके वजह से यहाँ पर कम्युनिकेशन इंटरफेरेंस होता था। इसीलिए हमारा जो ट्रैक्शन सिस्टम है इस प्रकार होना चाहिए कि उसमें कोई भी कम्युनिकेशन इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। अगली प्रॉपर्टी है हाई एफिशिएंसी होनी चाहिए। जो ट्रैक्शन सिस्टम हम यूज कर रहे हैं उनकी क्या होनी चाहिए, हाई एफिशिएंसी यहाँ पर होनी चाहिए। सातवीं प्रॉपर्टी है low initial as well as maintenance cost होनी चाहिए। जो ट्रैक्शन सिस्टम हम यूज कर रहे हैं उसकी इनिशियल कॉस्ट लो हो और साथ ही साथ मेंटेनेंस भी लो हो। अगला सिस्टम है हमारा, अगला सिस्टम देख सकते हैं, अगली प्रॉपर्टी हमारी एट नंबर की प्रॉपर्टी यहाँ पर आपको देखने के लिए मिल रही होगी, हाई ओवरलोड कैपेसिटी होनी चाहिए। यानी कि जैसे कि अभी भी ओवरलोड हो जाता है तो उसकी जो कैपेसिटी हो ओवरलोड की वो हायर ओवरलोड कैपेसिटी होनी चाहिए ट्रैक्शन सिस्टम के अंदर, और साथ ही साथ उसमें आइडल ब्रेकिंग का यूज किया जाना चाहिए। और सबसे सबसे ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट है इकोनॉमिकल होनी चाहिए। जो भी प्रॉपर्टी हमारी है, जो हम ट्रैक्शन सिस्टम यूज कर रहे हैं वो ओवरऑल इकोनॉमिक होनी चाहिए। तो दोस्तों यहाँ पर हम जितने भी ये पढ़े थे ये सभी के सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आपको क्या करना है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इन सभी प्रॉपर्टियों को अपनी कॉपी में नोट कर लीजिए। एक दो बार आप इनको रीड कर लेंगे तो एग्जाम में आप जो है, अगर आपको रिवीजन भी नहीं होगा तो इन प्रॉपर्टियों को आप वहाँ पर एग्जाम में आ जाती हैं तो आंसर अच्छे से टिक कर पाएंगे। अब चलते हैं हम हमारा डिफरेंट ट्रैक्शन सिस्टम अगला टॉपिक यहाँ पर स्टार्ट।
तो दोस्तों
जैसे कि हमने पहले बताया था आपको कितने टाइप का ट्रैक्शन सिस्टम होता है, उसमें बताया था हमने steam engine drive, diesel drive और साथ ही साथ बैटरी इलेक्ट्रिक ड्राइव और इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव, जिसमें कि हमारा सबसे पहले हम पढ़ रहे हैं डायरेक्ट स्टीम इंजन ड्राइव। इसके पढ़ने की आवश्यकता क्यों है, जैसे कि आपने देखा होगा सात और आठ सितंबर को आपका एग्जाम हुआ था, उसमें गैस पावर प्लांट और डीजल पावर प्लांट से बहुत ही ज़्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। अभी तक गैस पावर प्लांट के बारे में UPPCL JE exam में कभी भी वहाँ से नहीं पूछा जाता था, लेकिन एग्जामिनर वो ने उसको लिया। क्यों? क्योंकि वो डिप्लोमा बीटीई यूपी के जो डिप्लोमा की सेमेस्टर की बुक है वहाँ पर वो उसका टॉपिक रखा हुआ है। तो UPPCL हमेशा डिप्लोमा के ही सिलेबस को फॉलो करता है, तो ये भी उसमें दे रखा है। इसमें देखो इस टॉपिक से आपको यहाँ पर स्टीम इंजन ड्राइव यानी कि स्टीम लोकोमोटिव का आपका कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। सबसे पहला क्वेश्चन आपको पूछता है स्टीम इंजन के बारे में, स्टीम इंजन लोकोमोटिव के बारे में पूछता है। जो स्टीम इंजन यूज होता है स्टीम लोकोमोटिव में, उसकी हॉर्स पावर रेटिंग क्या होती है। तो दोस्तों यहाँ पर जो स्टीम इंजन हम यूज कर रहे हैं स्टीम लोकोमोटिव में, उसकी जो मैक्सिमम हॉर्स पावर होती है वो 1500 हॉर्स पावर तक इसकी मैक्सिमम हॉर्स पावर रेटिंग होती है। ऐसे ही डीजल का पूछता है, जो डीजल लोकोमोटिव है उसमें डीजल इंजन यूज किया जा रहा है, उसकी हॉर्स पावर रेटिंग कितनी है, तो उसकी हॉर्स पावर रेटिंग 2500 से लेकर 3000 तक यहाँ पर होती है। आगे हम उसको बताएंगे आपको, जब इसके बाद में स्टीम लोकोमोटिव को डिस्कस करेंगे तो उसके बारे में बताएंगे। अभी फ़िलहाल यहाँ पर देख लीजिए स्टीम इंजन ड्राइव की जो मैक्सिमम हॉर्स पावर रेटिंग 1500 हॉर्स पावर होती है। अगला क्वेश्चन आपसे एग्जामिनर पूछेगा, स्टीम लोकोमोटिव में जो स्टीम यूज हो रही है उसका प्रेशर कितना होता है। ध्यान रखेंगे दोस्तों, जो स्टीम का जो प्रेशर होता है स्टीम लोकोमोटिव में वो 10 से लेके 15 किलोग्राम एफ पर सेंटीमीटर स्क्वायर होता है। ये क्वेश्चन डेटाबेस के हैं, तो डेटाबेस के क्वेश्चन आप हमेशा उनको याद रखने में थोड़ी प्रॉब्लम होती है, तो आपको लगातार इनकी प्रैक्टिस करते रहनी है। इस टॉपिक के बाद में आपका कोई भी स्टीम इंजन का जो है क्वेश्चन गलत नहीं होगा, क्योंकि मैंने सभी के सभी जितने क्वेश्चन बनते हैं उससे रिलेटेड वो मैंने आपको यहाँ पर कवर करा दिए हैं, तो आप इनको अपने नोट में, नोटबुक में नोट कर लें। तो यहाँ पर आपको समझ में आ गया मैक्सिमम हॉर्स पावर रेटिंग 1500, मैक्सिमम जो हम स्टीम प्रेशर यूज कर रहे हैं वो 10 से 15 किलोग्राम एफ पर सेंटीमीटर स्क्वायर। और जबकि हम यहाँ पर जो स्पीड कंट्रोल, अगला क्वेश्चन पूछता है, देखो यहाँ पर ये छूट रहा है कि जो हम जो स्टीम इंजन है लोकोमोटिव में वो कि, एक किलोमीटर में कितना कोयला खपत करता है, कितनी कोयल कंजूप्शन है। तो एवरेज कोयल जो कंजूप्शन के बारे में पूछता है तो आप ध्यान रखेंगे कितनी होती है, 25 से 30 किलोग्राम पर किलोमीटर। एक किलोमीटर चलने में स्टीम लोकोमोटिव स्टीम इंजन कितना कोयल खाता है, 25 से 30 किलोग्राम, ध्यान रखेंगे, ठीक है। अगला है, इस पूछता है एग्जामिनर सभी के सभी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। स्टीम इंजन में जो उसकी स्पीड होती है, speed control by regulating steam flow to engine, यानी कि जो स्टीम इंजन को स्टीम जा रही है उसको आप रेगुलेट करके स्टीम लोकोमोटिव की स्पीड को कंट्रोल आप कर सकते हैं, ठीक है। I hope आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा।
अगला यहाँ पर जो पॉइंट है वो है tractive effort provided by double cylinder double acting steam engine. Question कैसे आएगा? क्वेश्चन आएगा, पूछेगा in steam locomotive tractive effort provided by, किसके द्वारा ट्रैक्टिव एफर्ट प्रोवाइड किया जाता है? तो double cylinder double active steam engine द्वारा ट्रैक्टिव एफर्ट यहाँ पर प्रोवाइड किया जाता है। ध्यान रखेंगे double cylinder double active steam engine द्वारा। अगला क्वेश्चन आपसे पूछेगा जो स्टीम इंजन यूज हो रहा है वो किस प्रकार का है? तो steam engine is double acting non condensing type. ध्यान रखेंगे ट्रैक्टिव एफर्ट तो प्रोवाइड हो रहा है double cylinder double acting steam engine द्वारा। अब ये स्टीम इंजन कैसा है? Double acting non conduction type का है। ध्यान रखना double acting non condensing type का स्टीम इंजन है। अगला पॉइंट है आपका जो पल्सेटिंग टॉर्क प्रोवाइड हो रहा है, जो पल्सेटिंग टॉर्क एक्सर्टेड हो रहा है स्टीम इंजन में, उसके कॉजेस पूछता है, क्या कारण है इसके। तो देख सकते हैं pulsating torque exerted by steam locomotive, यहाँ पर ये शॉर्ट फॉर्म लिख रखी है मैंने, steam locomotive causes jolting and skidding. ध्यान रखेंगे किसके कारण पल्सेटिंग टॉर्क हो रहा है, जोल्टिंग और स्कीडिंग के कारण यहाँ पर पल्सेटिंग टॉर्क आपका स्टीम लोकोमोटिव में लगता है। I hope आपको ये सभी पॉइंट बहुत ही अच्छे लगे होंगे। वीडियो अच्छी लगे तो यहाँ पर लाइक करके जरूर जाइएगा, ठीक है। अब हम पढ़ लेते हैं जो हमारा स्टीम लोकोमोटिव है उसके क्या-क्या एडवांटेज है, क्या-क्या यहाँ पर डिसएडवांटेज है। आपको ये सभी पॉइंट इसके बारे में पता होना चाहिए। नॉट और इनकरेक्ट वाला क्वेश्चन मैंने आपको पहले ही बताया था, या तो उसकी प्रॉपर्टी से या उसके डिसएडवांटेज एडवांटेज से और उसके यूज से ही पूछता है। देखो आपको एक वीडियो में बहुत अच्छी लेकर के आ रहा हूँ, एक सीरीज हमारी चलेगी, एक सीरीज चल रही है, थोड़ा यहाँ पर मैं बता देता हूँ आपको नॉट करेक्ट और करेक्ट वाले क्वेश्चन की, करेक्ट वाले क्वेश्चन, नो और नॉट वाले क्वेश्चन, इन सभी की सीरीज एक मैं एमसीक्यू सीरीज लेकर के आऊँगा। आपको वीडियो देखने के लिए आज ही मिल जाएगी। तो उसमें आपको 10 क्वेश्चन मिलेंगे, 10 में से यदि उस टॉपिक के आपके 8 क्वेश्चन करेक्ट जाते हैं, 80% आपकी एक्यूरेसी रहती है, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। और यदि नहीं जाते हैं तो आपको थोड़ा रिवीजन करना उस टॉपिक का बाकी रह गया, रह जाएगा, यानी कि आपको रिवीजन करना है। तो और बाकी मैं आपको उसी वीडियो में बता दूंगा क्या क्या आपको करना है। तो ध्यान रखेंगे नॉट करेक्ट और करेक्ट वाले नो नॉट वाले क्वेश्चन की एक सीरीज शुरू हो रही है। यदि आपको वो आपने उसमें से 10 में से 8 क्वेश्चन कर दिए करेक्ट, तो आपकी तैयारी बहुत अच्छी है। तो यदि आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा और पीडीएफ आपको वहीं पर मिल जाएगी, बता दिया जाएगा। देख सकते हैं यहाँ पर जो स्टीम इंजन है, स्टीम ट्रैक्शन सिस्टम है ये वाला, इसके क्या-क्या यहाँ पर एडवांटेज है। ध्यान रखेंगे स्टीम लोकोमोटिव स्पीड कंट्रोल तो बहुत ईजी है, साथ ही साथ इसका एडवांटेज एक होता है कि इसमें जो कम्युनिकेशन इंटरफेस नहीं होता। कम्युनिकेशन इंटरफेस का मतलब है क्योंकि जो पहले जो होता था, हमारी जो टेलीफोन लाइंस थी वो ट्रैक के पास पास जाती थी। जैसा ट्रैक ये चल रहा है तो आपने देखा होगा, आप जाते होंगे ट्रैक के साथ साथ में ही यहाँ पर खंभे गड़े हुए होते थे, यहाँ पर टेलीफोन लाइन आपकी लगा दी जाती थी, तो इन पे जो है ट्रैक के साथ साथ में चलती थी। लेकिन अब वो देखने के लिए नहीं मिलता है क्योंकि सब वायरलेस सिस्टम आ गया। तो यहाँ पर स्पीड कंट्रोल तो बेटर है, नो कम्युनिकेशन इंटरफेस नहीं, कोई भी कम्युनिकेशन रेडियो इंटरफेस नहीं होता। साथ ही साथ इनिशियल कॉस्ट जो होती है Electric Traction की तुलना में बहुत ही कम होती है। क्यों कम होती है? क्योंकि उसमें ओवरहेड लाइन लगाने में थोड़ा बैक करना पड़ता है। तो ये इसके तीन तो एडवांटेज हो गए स्टीम इंजन लोकोमोटिव के। डिसएडवांटेज हम यहाँ पर पढ़ लेते हैं। डिसएडवांटेज बहुत ज़्यादा है और डिसएडवांटेज से अधिकतर क्वेश्चन बनते भी हैं। पहला डिसएडवांटेज ये है कि इसकी जो है लिमिटेड ओवरलोड कैपेसिटी है। कैसी है? लिमिटेड ओवरलोड कैपेसिटी, ठीक है। अगला है नॉट क्लीन है। क्यों? पॉल्यूशन होता है इससे, धुआं निकलता है स्टीम इंजन से, तो आपको ध्यान में रखना है। दूसरा पॉइंट ये है डिसएडवांटेज कि इसमें क्या है, नॉट क्लीन है, बहुत ज़्यादा धुआं निकलता है क्योंकि 25 से 30 किलोग्राम कोयला एक किलोमीटर में खा जाता है। तो आप सोचते होंगे कितना कोयला यहाँ पर जा रहा है, कितना कोयल कंजप्शन हो रहा है, तो धुआं कितना निकलेगा, ठीक है। अब है यहाँ पर need more repair and maintenance. क्या होता है, इसको Electric Traction की अपेक्षा बहुत ही ज़्यादा मेंटेनेंस और रिपेयर की आवश्यकता होती है। बार बार यहाँ पर ख़राब होने की संभावना अधिक रहती है। अगला पॉइंट है हमारा causes considerable wear on track. जो हमारा ट्रैक होता है उसके क्या करता है, घिसाव ज़्यादा होता है, ठीक है। पांचवा पॉइंट है can not put into service at any moment. किसी भी मूवमेंट पे आप इसको जल्दी ही सर्विस में नहीं रख कर सकते। Is not suitable for urban और sub urban service because coefficient of adhesion is quite low. Examiner आपसे पूछेगा कि हम इसको जो स्टीम लोकोमोटिव होता है उसको अर्बन और सब अर्बन में क्यों यूज नहीं करते हैं। यूज नहीं करते हैं क्योंकि इसका जो मेन रीजन है, इसका जो एडहेशन कोफिशिएंट होता है, हमने उस दिन आपको बताया था, वो क्या होता है, स्टीम इंजन का एडहेशन कोफिशिएंट लो होने के कारण ना ही तो इसको अर्बन में यूज करते हैं, ना ही सब अर्बन में सर्विस में इसको यूज करते हैं। तो ये आपके सभी डिसएडवांटेज हैं, ये एडवांटेज है और ये आपका स्टीम इंजन लोकोमोटिव के सभी भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है, तो आप इनको ज़रूर नोट करिएगा। आप इसकी स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले लीजिए, मैं थोड़ा यहाँ पर साइड हो जाता हूँ, तो आप इसकी स्क्रीनशॉट ले लीजिए।
तो आपने स्क्रीनशॉट यहाँ पर ले ली होगी। तो चलिए, आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छी लगी होगी। जितने भी हमने आइडियल सिस्टम की प्रॉपर्टी पढ़ी थी, Ideal Traction System की और स्टीम लोकोमोटिव आज हमारा कंप्लीट हो गया है। कल आपको नेक्स्ट वीडियो में यहाँ पर मिलेगा डीजल और बैटरी ड्राइव और साथ ही साथ Electric Traction के हम जो इलेक्ट्रिक लोकोमोटिव होती है उनकी प्रॉपर्टी से यहाँ पर जो क्वेश्चन बनते हैं उन्हीं को यहाँ पर डिस्कस करेंगे। ये सभी क्वेश्चन के रूप में आपको पूछे जाते हैं, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इनकी आप स्क्रीनशॉट लेके आप अपनी जो मैंने जैसे कल बताया था आपको एक चार्ट पे आप नोट कर लेंगे, उस चार्ट को अपनी दीवार पर लगा देंगे और रिवीजन करते रहेंगे। पाँच या दस मिनट में पूरा ट्रैक्शन आपका रिवीजन हो जाएगा। ऐसे ही मैंने किया है। तो आप यदि चैनल पर नए हो तो हमें सपोर्ट कीजिए और चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। वीडियो अच्छी लग रही हो तो लाइक ज़रूर करना। चलिए मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, नमस्कार।